हेलो साथियों, नमस्कार। मैं आज आपको बताने वाला हूं क्या आपको अपने ब्लैक फंगस की जांच करानी चाहिए या नहीं करानी चाहिए। वो ऐसी कौन सी बातें हैं जो आपको ब्लैक फंगस जैसे भयानक जो रोग आजकल चल रहा है उससे संक्रमित कर रही हैं या नहीं। मैं आज अपने खुद उस ब्लैक फंगस की जो पहली जांच होती है वो करा के आया हूं और उसमें कुछ इस तरह से उसकी रिपोर्ट आती है। अभी मैं डिस्प्ले में आपको दिखाऊंगा रिपोर्ट में क्या है। और ये मेरा पूरा जो कोविड का एक्सपीरियंस है, पूरा मैंने एक डे वन से एक एक एक्सपीरियंस को इसमें संजो के रखा हुआ है। और क्योंकि हमारे चैनल का नाम है Kamal the knowledge enhancer, तो इसमें हम जो भी विषय जो हमको अच्छी तरह से समझ में आ जाता है वो हम आपको बहुत ही सिंपल तरीके से बताने की कोशिश करते हैं। अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो वीडियोस को लाइक करिए और अपने उन सभी दोस्तों को जिनसे संबंधित ये वीडियो है जरूर शेयर कीजिएगा। तो दोस्तों, मैं आज आपके साथ शेयर कर रहा हूं एक्सपीरियंस कि मुझे क्या प्रॉब्लम थी। देखिए, मेरी 11 मई को, यानी आज से लगभग 11 मई का मतलब हो गया करीबन 10-12 दिन पहले, ये मेरी रिपोर्ट नेगेटिव आ गई थी। हालांकि सिम्टम्स तो बहुत पहले से खत्म हो गए थे, लेकिन फिर भी मैंने कुछ दिनों रुक करके ये जांच कराई थी, जिससे कि कहीं ऐसा ना हो दोबारा पॉजिटिव आ जाए फिर वो, तो मैंने कुछ दिन रुक के जांच कराई थी, नेगेटिव आ गई थी। लेकिन उसके बाद जैसा कि आमतौर पर सबको मालूम है, जिसको भी कोविड हुआ है उसके साइड इफेक्ट, उसके जो भी उसने नुकसान किया है वो काफी आगे समय तक चलता रहता है। जैसे उसमें सबसे कॉमन बात है कमजोरी। कमजोरी है, थकान है, ताकत की कमी है और आंखों में चिड़चिड़ापन है, खुजली होना है और शरीर में किसी किसी हिस्से में सूजन आ जाना, गले में दर्द होना, खराश होना, खांसी बने रहना, ये सब सिम्टम है। तो मुझे तीन सिम्टम्स इसमें लग रहे थे। जैसे कि सबसे पहला सिम्टम, मेरे पैर में सूजन है, हालांकि थोड़ी सी कम हो गई है, 5-6 दिन से सूजन है वो। उसके अलावा दांतों में ऐसे भींचने पर, दांतों को दबाने पर, ऐसे करने पर यहाँ दाढ़ों में दर्द हो रहा है, उसकी वजह से मेरे को यहाँ हल्का सा टॉन्सिल फील हो रहा है और आंखों में इचिंग और आंखों में हल्का सा ऐसा विजन में थोड़ा सा डिस्टर्बेंस आ रहा है। इतने सिम्टम्स थे। सिम्टम्स तो बहुत सारे ऐसे हैं जो ब्लैक फंगस की तरफ जाते हैं, लेकिन इसमें से दो सिम्टम्स, शरीर के किसी हिस्से में सूजन, खासकर से मुंह के आसपास, और उसके अलावा जो दांतों में दर्द है, दाढ़ों में दर्द है और जो गले में थोड़ा सा वो हो रही है और आंखों में इचिंग, ये तीन सिम्टम्स थे। तो क्योंकि मेरे पास रिसोर्सेस हैं, मैं एक ऐसे शहर में रहता हूं जहां ये सब आसानी से उपलब्ध हो जा रहा है, तो मैंने कहा क्यों ना ये कराया जाए। तो मैं ENT specialist में, तो आपको भी जो ब्लैक फंगस का सबसे बेसिक जांच होती है वो ENT वाले करते हैं, क्योंकि उसको नोज में, जो इसका जो फंगस का जो स्टे का प्लेस है वो नोज के अंदर कहीं होता है और उसमें आमतौर पर जो वो कहते हैं कि नोज आती है, ब्लैकिश नोज आती है, येलोइश नोज आती है, तो वो थोड़े थोड़े सिम्टम है। लेकिन मैंने एक जानकारी के लिए और प्रिकॉशनरी भी इसको जांच कराने के लिए मैं आज गया। तो नॉर्मल जब जांच कराई तो उसमें इस जांच के लिए एंडोस्कोपी बेसिकली ऐसी टेक्निक होती है जिसमें एक पाइप द्वारा दूरबीन और लाइट डाल के वो दूरबीन से आपकी कुछ फोटोज लेके उसमें एनालिसिस किया जाता है कि ये नॉर्मल है या कुछ इसमें डिसऑर्डर है। तो उसका जो ट्रीटमेंट होता है, मतलब जो उसका चेकिंग होती है, जांच होती है, उसके लिए सिंपल सा वो एक लोकल एनेस्थीसिया देते हैं, एक लिक्विड जैसा नाक में डाल देते हैं, उससे आपको थोड़ा पता ही लगता है कि कोई चीज़ नाक में डाली जा रही है नहीं, यानी कि पेन बिल्कुल नहीं है इसमें, घबराने की बिल्कुल बात नहीं है। तो जब वो जांच करके उन्होंने देखा, डॉक्टर ने देखा, डॉक्टर साहब ने सब देखा, देखने के बाद मुझे बताया कि ये बिल्कुल सही है, कोई आपके नोज में कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो मैं थोड़ा सा सेटिस्फाई हुआ कि अब मेरे को कोई और दिक्कत नहीं है, नॉर्मल जो दिक्कत है वो चलती रहेंगी, वो अलग बात है। ये जो ब्लैक फंगस जांच कराने की मैं सलाह दे रहा हूं, मैं कोई डॉक्टर नहीं हूं, इसलिए अपने विवेक, अपनी जानकारी और अपने डॉक्टर से जरूर सलाह लें। और जब आपके नोज में एक बार, जैसे मेरे नोज में क्लियर आया कि कुछ नहीं है, तो लेकिन फिर भी आपके आंखों में प्रॉब्लम्स हैं, तो इसका मतलब कभी कभी ये भी होता है कि वो फंगस नोज से होते होते आपके साइनस के थ्रू आपके आईज में जा रहा है। उसके बाद हेडेक और स्वेलिंग और भी बहुत सारे सिम्टम्स होते हैं, क्योंकि इसका भी कोई प्रॉपर इलाज नहीं मिल पा रहा, इसलिए सभी को सतर्क रहने की जरूरत है। संदेह करें लेकिन उसको एक वैज्ञानिक तरीके दृष्टिकोण से और अपनी जानकारी के हिसाब से और अपने जो डॉक्टर हैं उनकी सलाह के हिसाब से उसका आगे ट्रीटमेंट भी आप जरूर करें। जब भी आप एंडोस्कोपी कराने जाएं तो देखिए, इससे पहले मैं ये बात कर लूं कितना खर्चा आता है। देखिए, आपके वहां जो डॉक्टर है ENT specialist, 400 रुपए से लेके 1000 2000 जो भी फीस लेते हैं, एक तो वो फीस हो गई, थोड़ा कोरोना की वजह से हर डॉक्टर ने लगभग 100-200 रुपये फीस बढ़ा भी दी है। उसके साथ साथ एंडोस्कोपी के जो चार्जेस हमसे लिए गए वो 2000 रुपये लिए गए। तो आप अपने वहाँ देख सकते हैं किसके वहाँ एंडोस्कोपी में, जो नोज की एंडोस्कोपी में कितने पैसे लग रहे हैं वो आप देख सकते हैं। तो 2500 रुपये, 2800 रुपये खर्च हुए इसमें। तो इससे हमें कम से कम सेटिस्फेक्शन मिला। और ये 2800 से मैं आपको बता पा रहा हूं कि ब्लैक फंगस की जांच किन किन कंडीशन में करें और करें तो क्या क्या सावधानी आपको करनी है और उसकी रिपोर्ट है। तो ये मेरे इस वीडियो में पूरी जानकारी थी कि ब्लैक फंगस के संदेह होने पर आप जांच कराएं और कौन कौन से सिम्टम होने पर जांच करानी चाहिए। तो इसी के साथ मैं इस वीडियो खत्म करता हूं और अगले एक्सपीरियंस के साथ फिर आपके सामने आऊंगा। नमस्कार, thank you, धन्यवाद।